आज मैं बनाने वाली हो मीठा पंगल उसके लिए ले लिया मैंने एक कड़ाई उसके अंदर डाल दे एक कटोरी मूंकी दाल उसको अच्छे से अम लोग भूछ लेंगे एकदम गोल्डेन कलर आजे हलका सा एकदम दिम्याज बही कर लीजिए दीह कलर अच्छे से आरहा है अभी है की पर्फेक्ट कलर है अभी इसको एक बोल के अंदर ले उसके साथ एक कटोरी चामल भी ले लेंगे इसको अच्छे से दूलने के बाद बाट प्रषरकूकर बीलेखाहओ एक ही है अभी इसको तीन वी जिल के लिए रखना है कि देखिए पहला विजल दूसरा विजल और यह है कि तीसरा विजल कि अधिया अच्छे से पक गया एकदम कि प्रशर को को साइड में रख दीजिया अभी उसी प्यान के अंदर हमने लिए दो चम्मच घी उसके अंदर डाल दिया कच्छा नारियल छोटे पीस में कटा हो आपको चाहिए तो आप कद्दू कस करके भी ले सकते हो या आपको चाहिए तो थोड़े और बड़े पीस में हम लोगों को यह पर्फेक्ट साइज है इसलिए हमने ऐसे ले लिया नारियल भूझ जाओक न एकदम उसको धीमे आच में रखके साइड में हमने इलाची को भी अच्छे से भूझ लेंगे इसकी चिलके निकाल दिया साइड में और इलाची पॉडर के लिए अच्छे से उ जो उबला हुआ पॉंगल था चांवला और मुंकी दाल का बैट्रा और घीम के साथ इसको हलका सा फ्राइ करेंगे दीमे आच पे पूरा घी अच्छे से मिल जाए तब तक कि अच्छे से मिल जाए तब तक इसके बाद हमने लिए एक कटोरी चीनी और उसको डाल देंगे पैन में और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप लोगों को मीठा ज्यादा अच्छा लगता है तो आप लोग एक के जगा देड़ कटोरी भी ले सकते हो हम लोगों को ठीक ठीक पसंदे तो एक दम पर सब करने से देखे लिया तो ने सिपाई नहीं मिक्स करने के भाद हम लोगों को इसके बाद रख देंगे गयाओ अजब आफ इसके बाद ला कर देंगे दू आरियल रियंगे देखे परफेक्ट पग गया है अभी इसको ढखके दो मिली ट्रक देंगे जास बंद करने के वह उसके बाद गर्मा गम सब कीजिए बहुत हीज़ा टेस्टी होता है आप आप सब के वीडियो चलगा होगा अगर चलगा होगा अगर चलगा होगा लाइक किजिए शेर किजिए और अलसु दों फर्गेट दो सब्क्राइब